Karwa Chauth पर अगर आप भी स्क्रीन पर नजर आ रही महिला की तरह बेहद खूबसूरत, गॉर्जियस और ट्रेंडिंग लुक चाहती हैं तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर इस करवा चौथ पर घर बैठे कैसे HD मेकअप करें। ऐसा HD मेकअप जिसे देखते ही रह जाएंगे आपके पतिदेव। तो चलिए जानते हैं कि आखिर कैसे करें। तो सबसे पहले अगर आप HD मेकअप करना चाहती हैं तो अपने चेहरे को पूरी तरह से साफ कर लें। चेहरे को पूरी तरह से साफ करने के बाद आप कोई भी मॉइस्चराइजर इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके बाद अपने चेहरे पर प्राइमर का इस्तेमाल करें और आईब्रो पेंसिल से आईब्रो को सेट कर लें। इसके बाद HD मेकअप करने के लिए आप अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग अलग-अलग शेड के जरिए अपनी आंखों का मेकअप कर सकती हैं। आंखों का मेकअप करने के लिए आपको सबसे ज्यादा वक्त लगेगा। जितने भी शेड आप चाहें उतने शेड से आप अपनी आंखों को खूबसूरत लुक दे सकती हैं। इसके बाद आंखों पर ग्लिटर लगाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि ग्लिटर आपकी आंखों को एक शाइनिंग देगा और साथ में ही हाईलाइट भी कर देगा। इसके बाद अपने चेहरे पर आप फाउंडेशन का इस्तेमाल कर सकती हैं। ये फाउंडेशन किसी भी कंपनी का हो सकता है और कोई भी हो सकता है। फाउंडेशन आपके चेहरे को शाइनिंग देगा, आपके ओपन पोर्स को बंद कर देगा और तो और आपके चेहरे पर जो डलनेस होगी उसको भी रिकवर कर लेगा। कुछ लोग फाउंडेशन, कंसीलर और पाउडर को मिक्स करके लगाते हैं, लेकिन आप इन तीनों को ही अलग-अलग करके लगा सकती हैं। लेकिन मेकअप कोई भी हो, आप इसे गर्दन और चेहरे पर अच्छी तरीके से फिनिशिंग देना ना भूलें। अगर आप अपने चेहरे को एक अच्छा शेप देना चाहती हैं तो मेकअप के दौरान कॉन्टोर स्टिक का जरूर इस्तेमाल करें। कॉन्टोर स्टिक को आप सामने देख सकते हैं, जिसे नाक और गालों पर लगाकर चेहरे को पतला करने का काम किया गया है। इसके बाद आप अपने चेहरे पर हाइलाइटर का भी इस्तेमाल कर सकती हैं या किसी भी अलग फाउंडेशन और पाउडर को एक बार फिर लगाकर चेहरे को शाइनिंग दे सकती हैं। मेकअप की खूबसूरती में आंखों की खूबसूरती सबसे इम्पोर्टेंट होती है। ऐसे में आंखों पर मस्कारा लगाना बिल्कुल भी ना भूलें, जो आपकी आंखों को स्मोकी आई बना देगा। इसके बाद आप अपने लैशेस लगा सकती हैं, जिससे आंखों की जो पलकें हैं वो और भी खूबसूरत हो जाती हैं। याद रहे, लाइनर, मस्कारा और आईलैशेस से आप अपनी आंखों को HD मेकअप में काफी खूबसूरत लुक दे सकती हैं। इसीलिए इसका अप्लाई चेहरे पर काफी सावधानी से करें। इसके बाद अपने चेहरे पर आप पूरी तरह से ब्रश के जरिए मेकअप को फिनिशिंग दे सकती हैं। इसके बाद आप अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग लिपस्टिक का इस्तेमाल करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप अपने चेहरे पर पिंक, रेड और कोई भी ड्रेस के अकॉर्डिंग लिपस्टिक लगा सकती हैं। और अंत में आप अपनी आंखों के पास हाइलाइटर का इस्तेमाल करना बिल्कुल भी ना भूलें, जो HD मेकअप में और भी चार चांद लगा देता है।
बात करें अब HD मेकअप के अंत में तो आप अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग कोई भी बिंदी लगा सकती हैं और ड्रेस के अकॉर्डिंग ही आप चूड़ियां भी पहन सकती हैं। इसके बाद अपने बालों को आप जो भी शेप देना चाहें दे सकती हैं।
देश की सभी महिलाओं को Karwa Chauth की हार्दिक शुभकामनाएं। इस करवा चौथ पे क्या हम हर करवा चौथ पे तैयार होते हैं, सोलह श्रृंगार करते हैं, उसका बहुत महत्व होता है। आप देख सकते हैं मैं कितनी अच्छी लग रही हूँ और ये वाटरप्रूफ मेकअप है। जैसे कि आप जानते हैं कि करवा चौथ पे हम भूखे प्यासे होते हैं और पसीने बहुत आते हैं हमें, तो आपको वाटरप्रूफ मेकअप की ज़्यादा नीड होगी। हाँ, टाइमिंग इसमें मैं बहुत मतलब बहुत अप्रिशिएट करूँगी कि एक घंटे में इन्होंने मेरे को पूरा तैयार कर दिया है, ताकि मेरा मतलब घर के काम भी जो भी मैं करती हूँ वो बहुत आराम से हो जाए और एक घंटे में फटाफट तैयार होके मैं जा पाऊँ। घर पे भी आप लोग कर सकते हैं अगर न्यूड मेकअप कराएं तो।
तो अगर आपको भी इस Karwa Chauth पर इतना खूबसूरत नजर आना है तो घर बैठे HD मेकअप कर सकती हैं। ये पूरा मेकअप मयूर विहार के लुक सैलून में शूट हुआ है, जहां पर HD मेकअप तीन हजार रूपए से शुरू है। दिल्ली से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, local18।